हम लोग पढ़ने वाले card के types के बारे में, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे पहले debit card के बारे में, debit card क्या होता है कि आपके account में पहले से balance रहे और फिर आपको shopping करते हो या कहीं pay करते हो तो आप उससे, अपने account से balance को cut वा सकते हो, तो by using the debit card, ठीक है, और अगर आपके account में balance नही है और तब भी आपको payment करना है, तो ये service provide करती है credit card, ठीक है, तो मलता उधार ले रहे हो आप, आपके balance नहीं है account में, फिर भी आप payment कर सकते हो, कुछ दिनों का वो interest free आपको loan type का देते हैं, और उसके बाद फिर अगर आपने उससे late किया, तो फिर आपसे interest लिया जाएगा, जनरली 30 days का दिया जाता है, तो आपने देखा, ये debit card है, ये credit card है, इन दोनों को बोला जाता है plastic money, NCRT book में इन दोनों को plastic money बोलके mention किया है, तो आपके याद रखना plastic money क्या हो जाता है, credit card and debit card, next है hybrid card, hybrid का मतलब क्या होता है, दोनों के qualities को एक ही card में दे देना, इसमें चीप लगे हैं, ऐसे जनरली हर एक card में कितने चीप हैं, एक चीप हैं, बगर यहाँ पे देखो दो चीप है, इस तरफ से डालोगे तो ये debit card का का काम करेगा, और अधर से डालोगे तो credit card का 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 काम करेगा, तो दोनों को मिला करके hybrid card भी बनाया जा सकता है, credit card plus debit card, clear है, next जो last है हमारा इस topic का, ये देख रहे हो आप prepaid card, prepaid card में क्या होता है, पहले से आप payment दे दो, इसके लिए आपका bank account होना जरूरी नहीं है, तो आपने पहले से पेमेंट कर दिया और एक आपको card दे दिया गया, उसमें उतने रुपे store है, तो ये railway का card है, IRCTC ने इसे शु कि है, इससे आप क्या कर सकते हैं, railway tickets ले सकते हो, railway के अंदर में जो उनके cantings होते हैं, वहाँ पे खाना खा सकते हो, तो इसको किसने मिलके बनाया है, UPI, जो UPI है, Union Bank of India and Rupay, इन दोनों ने इसमें gateway प्रोवाइड किया है, back end support और IRCTC ने इसे लांच किया था, clear है, ये हो गया prepaid card, योगया hybrid card, योगया credit and this one is debit card, thank you